Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं इस वीडियो में बताऊंगी गैर लाभकारी संस्थाओं के लेखे होते क्या हैं, इसका मैं आज थ्योरी पार्ट करवाऊंगी। और इंशाअल्लाह जो नेक्स्ट वीडियो होगी उसमें हम लोग इस फाइनेंशियल अकाउंट जो बीकॉम फर्स्ट ईयर का है तो इससे रिलेटेड हम क्या करेंगे, न्यूमेरिकल क्वेश्चंस करेंगे। तो इसको हम इंग्लिश में बोलते हैं accounting for non profit making organization, ठीक है, गैर लाभकारी संस्थाओं के लेखे। तो अब मैं आपको इसमें से बुक से बता देती हूँ कि ये होता क्या है, फिर मैं आपको अपने खुद की जो प्रिपेयर करे हुए नोट्स हैं उसको बताऊँगी, ठीक है। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं, गैर लाभकारी संस्थाओं से आशय ऐसे संस्थानों से है जिनमें वित्तीय व्यवहार तो होते हैं लेकिन इन लेन देनों का उद्देश्य लाभ कमाना नहीं होता बल्कि संस्थान चलाना होता है। ऐसे संस्थानों में सामाजिक, पुण्य, शैक्षणिक, खेलकूद, सांस्कृतिक आदि गतिविधियाँ चलाने वाली संस्था या क्लब आते हैं। इसका मतलब ये है कि गैर लाभकारी संस्थाएं जो होती है वो उनमें मतलब वित्तीय व्यवहार होता है। वित्तीय व्यवहार मीन्स कि मतलब लेन देन होता है, जैसे पैसों का आना जाना चलता है, जैसे कि उनको हमें पैसे देना पड़ते हैं, वो भी अपनों को पैसे देते हैं, मतलब जो भी फाइनेंशियल ट्रांजेक्शन्स होते हैं वो सब होते हैं, बट उनका जो वो होता है उद्देश्य जो होता है वो लाभ कमाना नहीं होता है, ठीक है। मतलब उनका जो मेन पर्पस ये होता है कि संस्था हमारी चलती रहे, भले ही पैसा मतलब पैसा मेन नहीं होता है, मेन काम क्या होता है उनका संस्था को चलाना होता है। जैसे सामाजिक पुण्यार्थ, जैसे कि बहुत सारे एन जी ओज़ वगैरह होते हैं, फाउंडेशन वगैरह होते हैं, तो वो सब क्या कहलाते हैं, गैर लाभकारी संस्थाएं। मतलब गैर मतलब होता है कि विदाउट, मतलब non non profit making organization, जैसे कि गैर लाभकारी मतलब लाभकार नहीं, इस तरीके से हम समझ सकते हैं। तो इनमें कौन कौन सी संस्थाएं आती हैं, जैसे खेलकूद के लिए अगर कोई क्लब वगैरह हो गया, फाउंडेशंस होते हैं, और भी बहुत सारी एन जी ओज़ होते हैं, संस्थाएं होती है, और बहुत सारे होती हैं, जैसे कि समाज सेवा जिसे हम कह दें, उस टाइप की भी जो भी संस्थाएं होती है वो सब यही होती है, गैर लाभकारी संस्थाएं, ठीक है। और जो गैर लाभकारी संस्थाएं होती हैं इनके द्वारा भी वर्ष के आय व्यय की जानकारी तथा वित्तीय स्थिति ज्ञात करने के लिए व्यापारियों या उद्योग उद्योगपतियों की तरह वार्षिक लेखे तैयार किए जाते हैं। देखिए, जैसे अगर हमारा कोई बिजनेस है और उसमें हम जैसे फाइनेंशियल अकाउंटिंग को जो है हम लर्न करके रखते हैं, यानी कि हम अंतिम खाते बना के रखते हैं, तो उसी तरीके से ये संस्थाएं भी जो होती है, गैर लाभकारी संस्थाएं जो होती है, ये भी अपने एक लेखे तैयार करती है आय व्यय की, मतलब कितना आय, कितना हमारी इनकम हुई है और कितने हमारे एक्सपेंडिचर हुए हैं, ठीक है। एक्सपेंसेस और इनकम इन दोनों को ये मैनेज करते हुए चलती है। मतलब अगर ये लोग खाता बनाएंगे तभी तो मतलब उनका जो है ये वित्त वित्तीय लेन देन का जो भी है लेखा, वो सब सही चलता रहेगा। मतलब आय आय भी होती है, व्यय भी होती है तो कितनी आय हुई है, कितनी व्यय हुई है, इसकी जानकारी प्राप्त करने के लिए वो भी वित्तीय लेखे बनाते हैं, ठीक है? वित्तीय स्थिति का पता करने के लिए, फाइनेंशियल पोजीशन पता करने के लिए, ठीक है? कि हमने साल भर में कितना कमाया, साल भर में हमने कितना दिया, कितना खर्च हुआ, पैसा कहाँ गया, कहाँ से आया, ये सब हमें जानकारी प्राप्त होना चाहिए। तो इसलिए ये वित्तीय लेखे रखना ज़रूरी है, ठीक है? अब मैं आपको बता देती हूँ, मैंने इसकी एक डेफिनेशंस लिख के रखी हुई है। गैर लाभकारी संस्थाओं के लेखे लेखे से आशय, पुण्यार्थ संस्थान, शैक्षणिक, खेलकूद, सांस्कृतिक आदि गतिविधियाँ चलाने वाली संस्थाएँ होती है, ठीक है? मतलब गैर लाभकारी जो संस्थाएँ होती है वो ये होती है। और गैर लाभकारी संस्थाओं के लेखे में वित्तीय व्यवहार तो होते हैं, लेकिन इनका उद्देश्य लाभ कमाना नहीं होता है। आप ये भी नोट कर लें अगर आप लोग चाहते हैं, इसको हाईलाइट कर लें। और जो गैर लाभकारी संस्थाएँ होती है, इनमें ये लोग तीन खाते बनाते हैं, ठीक है। वित्तीय व्यवहार तो करते हैं, लेकिन ये कितने खाते बनाते हैं? तीन खाते बनाते हैं। प्राप्ति एवं भुगतान खाता, आय एवं व्यय खाता और चिट्ठा, ठीक है। इसके जो खाते होते हैं, इसकी तीन स्टेप्स होती है। सबसे पहले हम बनाएँगे प्राप्ति एवं भुगतान खाता, आय एवं व्यय खाता और फिर क्या बनेगा? चिट्ठा। तो प्राप्ति एवं भुगतान खाता क्या होता है? रोकड़ खाते की भांति होता है। इसमें आयगत एवं पूंजीगत प्राप्तियाँ नाम व जमा पक्षों में लिखा जाता है। मतलब ये जो प्राप्ति एवं भुगतान खाता होता है, ये रोकड़ खाते की तरह होता है, ठीक है। इसको मैं और भी डिटेल्स में आपको बताऊंगी। अब प्राप्तियाँ और भुगतान, प्राप्ति जैसे प्राप्ति खाता होता है और भुगतान खाता होता है, प्राप्ति एवं भुगतान खाता, तो ये प्राप्ति और ये भुगतान मतलब इस तरीके से बनेगा, ठीक है। प्राप्ति यानी रिसिप्ट्स और भुगतान मतलब होता है पेमेंट। तो एक तरफ होता है रिसिप्ट्स और एक तरफ होता है पेमेंट, इस तरीके से इसका अकाउंट बनेगा। तो इसमें सबसे पहले क्या आएगा? वर्ष के प्रारंभ का रोकड़ शेष, जो हमारा वर्ष के जो ओपनिंग स्टॉक होता है समझ लो आप, या फिर बैलेंस समझ लो, सॉरी बैलेंस आएगा यहाँ, बैलेंस, ठीक है। और इधर क्या आएगा? वर्ष के सभी वास्तविक व्यय, जैसे वेतन, जो भी हम किराया दे रहे हैं वो सब आ जाएगा। वर्ष की आयगत प्राप्तियाँ, जैसे कि मतलब अगर मतलब चंदा अगर हमें कोई देता है, दान देता है और किराना वगैरह, सॉरी किराया वगैरह मिलता है, वो सब इधर आएगा, ठीक है। और वर्ष की सभी पूंजीगत प्राप्तियाँ जैसे स्थायी प्रवेश शुल्क, विशिष्ट कोष, दान विनियोग, फर्नीचर की बिक्री, ये सब इसमें आ जाएगा। मतलब कुल मिला के रिसिप्ट्स में क्या आएगा? बैलेंस आ जाएगा और चंदा, दान, ये सब हमें जो भी मिलेगा, रिसिप्ट्स जितनी भी हमें प्राप्तियाँ हो रही है वो सब मिल जाएगा। और स्थायी वर्ष की सभी पूंजीगत प्राप्तियाँ, जैसे कि अगर हम कोई फर्नीचर बेचते हैं उससे हमें जो पैसे मिलेंगे, या फिर कोई प्रवेश शुल्क जो होता है वो मिल गया, ठीक है। और भुगतान में क्या आएगा? वर्ष के सभी वास्तविक व्यय जैसे वेतन, किराया। और सेकंड पे क्या है? वर्ष भर के सभी भुगतान जैसे बैंक में जमा, विनियोग, क्रय फर्नीचर, सामान का क्रय, स्थायी व्यय आदि, ठीक है। इसमें वर्ष के सारी प्राप्तियाँ, इसमें वर्ष के सारे भुगतान, वर्ष के अंत का रोकड़ या बैंक शेष, मतलब जो भी साल भर में हमारे पास बचता है वो सब हम क्या करते हैं, बैंक में जमा कर देते हैं, तो रोकड़ शेष हो जाएगा, ठीक है। ये हो गया तो हमारा प्राप्ति भुगतान खाता। और आय व्यय खाता कैसा होता है, यह लाभ हानि खाते की तरह कार्य करता है। जो लाभ हानि खाता हम बनाते हैं फाइनल अकाउंट्स में, फाइनल अकाउंट्स बनाते टाइम, तो उसी तरह से ये काम करता है, ठीक है। ये मैं आपको जब न्यूमेरिकल्स करवाऊंगी तब मैं आपको बता दूंगी। और ये जो इसका चिट्ठा बनता है, इसमें प्रारंभिक पूंजी प्लस वर्ष का आधिक्य, संचय एवं कोष, बैंक ऋण, अग्रिम चंदा एवं अनुपार्जित आय, अदत्त व्यय एवं कर, ठीक है। ये थोड़ा सा मैंने शॉर्ट में बताया है अभी, क्योंकि ये और ज़्यादा डिटेल में बताऊंगी मैं इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियोस में। और I hope आप लोगों के लिए मेरी वीडियो हेल्पफुल रही होगी। कोई भी डाउट है, अगर आप लोगों को कोई सजेशन है तो आप कमेंट करके बता सकते हैं। Thanks for watching.